तो News18 के मंच पर नड्डा जी आपका अभिनंदन है। और News18 देश का सबसे बड़ा न्यूज नेटवर्क है और इस समय आपको हमारे करोड़ों दर्शक डिजिटल माध्यम से और News18 इंडिया के माध्यम से लगातार देखेंगे लाइव इस कार्यक्रम के अंदर। और चर्चा की शुरुआत करनी है और आपसे पहला सवाल पूछना है, तो मेरे मन में इस समय एक ही सवाल आता है कि नड्डा जी, प्रधानमंत्री मोदी ने इस सत्र का आगाज राम राम बोलकर करा था और क्या संकेत दे दिया है प्रधानमंत्री मोदी ने 2024 के लोकसभा चुनाव का?
देखिए, जहाँ तक राम राम का सवाल है, ये तो आदिकाल से हम राम राम के नाम से लोगों को आदर सूचक तरीके से उनका अभिवादन करते हैं।
जी
जहाँ तक 2024 का सवाल है, निश्चित रूप से सारा देश राममय हो रखा है और एक वातावरण समाज में व्याप्त है, लोगों में बहुत उत्साह है और उत्साह के साथ-साथ एक खुशी का माहौल है। और ये ऐतिहासिक सत्य है कि 500 साल के पश्चात इतनी बड़े संघर्ष के बाद ये सौभाग्य मिला है और यहाँ बैठे हुए तमाम लोगों को और दुनिया को, देश को, उन सब लोगों को अपनी आँखों से रामलला को सही स्थान पर विराजमान होते हुए देखने का सौभाग्य मिला है। तो ये एक लंबी यात्रा के पश्चात हुआ है जिसका असर हर दृष्टि से समाज में पड़ा है। 2024 के चुनाव के दृष्टि से भी लोग खुशनुमा माहौल में इस चुनाव में आगे जाने वाले हैं।
जी, आज प्रधानमंत्री मोदी ने एनडीए को 400 और बीजेपी को 370 सीटों की बात करी और साथ ही साथ विपक्ष की अलाइनमेंट की भी बात करी, कांग्रेस की अलाइनमेंट की बात करी। इससे ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी ओवर कॉन्फिडेंस में हो गई है कि अब राम मंदिर बन गया है और तीन राज्यों में चुनाव जीत लिए हैं तो सब आसान है उनके लिए।
नहीं, देखिए, हम कभी ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होते हैं और न ही कभी हम अपना कॉन्फिडेंस विपरीत परिस्थिति में लूज करते हैं।
जी,
हम फैक्चुअल पोजीशन का असेसमेंट करते हैं और फैक्चुअल पोजीशन को ध्यान में रखते हुए ही वक्तव्य देते हैं। अब जब हम इस बात को कहते हैं तो अक्सर मीडिया वाले और मीडिया जगत उसको गलत तरीके से सोच लेता है। जैसे अब ये उदाहरण लीजिए, आप ही लोग तीन महीने दो महीने पहले बोलते थे Madhya Pradesh गया, Chhattisgarh भूल जाओ, राजस्थान फिफ्टी फिफ्टी, अब हम हंड्रेड हंड्रेड ले आए तीनों में। तो अब ये तो ये अब आप बोलिएगा कि उस दिन मैं बोलता था कि हम जीतेंगे, ये ओवर कॉन्फिडेंस है। ये ओवर कॉन्फिडेंस नहीं है। 24 into 7 into 365 all seconds all time busy in that activity is the reason which gives us success.
जी।
तो 2024 को भी हम उसी तरीके से देखते हैं। मैं आपसे चाहूंगा कि जरा आप एक एनालिसिस करा लीजिए कि पिछले पांच सालों में आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने देश के कितने जिले घूम लिए, कितनी बार वो किस किस स्टेट में चले गए। The most mobile prime minister who has been actively associated with the people of India, this is his track record. तो सन 2024 में क्या निकलेगा? वही निकलेगा जो हमने मथा है। तो अब, अब ये सारी चीजें अगर प्रधानमंत्री मोदी जी करते हैं, आज उन्होंने देश के सामने 10 साल में किए हुए कार्यों का उन्होंने एक बहुत छोटी सी झलक, जो कोई असल में एक घंटे में सवा घंटे में रखा नहीं जा सकता है 10 साल में किए गए काम, लेकिन उन्होंने एक छोटी सी झलक रखी है।
लेकिन जी,
दिस, अगर हम इसको कहें तो मैं एक ही शब्द कह सकता हूं, transformation of India, transformation of India. 10 साल में देश बदल रहा है, बदला है। तो अगर ये सबको दिखता है तो सबको ही मोदी जी को चाहते हैं और चाहते हैं, तो हमारा ये ओवर कॉन्फिडेंस नहीं है, प्रधानमंत्री जी का ओवर कॉन्फिडेंस नहीं है, हमारी मेहनत पर और लोगों का प्यार इस बात को हमें एहसास कराता है कि 2024 में भी वो आशीर्वाद देंगे।
लेकिन, लेकिन आपकी मेहनत यानी बीजेपी की मेहनत बीजेपी को 400 पार लेके जा रही है और आप खुद एनडीए को 400 पार लेके जा रही है और बीजेपी को 370 के पार लेके जा रही है।
एनडीए को।
आप खुद शिमला में थे, आप हिमाचल में थे, आपने संभाग की वहां पर एक बड़ी बैठक करी, लेकिन राहुल जी भी तो मेहनत कर रहे हैं और उनकी पार्टी को लगता है कि राहुल जी की मेहनत भी उनको 400 पार नहीं तो 200 पार तो कांग्रेस को लेके जाएगी। तो राहुल जी की मेहनत पर आपको क्यों शक है? क्योंकि उन्होंने कर्नाटक में मेहनत करी, वो राज्य आपके हाथ से निकल गया, ये तो मानना पड़ेगा।
ऐसा है कि मैं राहुल जी के विषय पर बोल करके अपनी रणनीति को आ, तकलीफ में नहीं डालना चाहता। मैं चाहूंगा कि वो और मेहनत करें, इसी प्रकार मेहनत करते रहे। मेरी शुभकामनाएं, मेरी शुभकामनाएं हैं, वो मेहनत करें और अच्छा है, वो जितना मेहनत करेंगे। अभी वो साउथ घूम करके आए थे तो वहाँ का एमपी बोलता है कि साउथ इंडिया एक अलग कंट्री बना दो। निकले थे जोड़ो यात्रा पर और ये तोड़ने के पैमाने तय करने लग गए। तो Madhya Pradesh में होकर के आए थे तो सरकार चली गई, आ, सरकार आई नहीं।
Chhattisgarh में गए थे तो वहां सरकार चली गई और हमारे राजस्थान में सरकार चली गई। तो ऐसी ही उन्होंने फिर से ये यात्रा चलाई है।
लेकिन
इस यात्रा में बंगाल में उनको टाटा बाय बाय हो गया, बिहार पहुंचते पहुंचते तक सरकार ही टूट गई, अलायंस ही खत्म हो गया।
मैं आऊंगा नीतीश जी पे भी, लेकिन, लेकिन जब वो आसाम पहुंचे तो आप बीजेपी के मुख्यमंत्री हैं वहां पे हिमंता बिस्वा शर्मा जी, उन्होंने एफआईआर रजिस्टर कर दी। तो कांग्रेस कह रही है कि राहुल का एक भय तो है, एक डर है बीजेपी के अंदर। अ, इस विषय पर आप क्या कहना चाहते हैं?
कोई डर नहीं है। देखिए क्या होता है, they take everything for granted, they do not know what is the law of the land, number one, और रूल ऑफ लॉ क्या होता है इसको भी वो नहीं जानते। मैं आपको उदाहरण देता हूं। जेड प्लस सिक्योरिटी को एक पर्टिकुलर रूट ही दिया जाता है। This, this route is not decided by, by any individual. One can say, हम भी कहते हैं कि मैं यहां जाना चाहता हूं, मुझे कह देते हैं साहब वो रास्ता आपको नहीं ले जाएंगे।
ji,
कल ही मैं होकर के आया हूं, मुझे पठानकोट के एयरपोर्ट पर 12 किलोमीटर का डाइवर्जन करके ले गए वो। अब ये हमारे हाथ में थोड़ी ना होता है, ये, ये, ये पॉलिटिकल कंपल्शंस होती हैं। जहां पर साधारण व्यक्ति 5 मिनट में पहुंचता है, मैं 20 मिनट लगाता हूं क्योंकि वो मुझे वो रूट चेंज करके देते हैं। तो उनको एक रूट दिया गया। अब लॉ मानने की आदत नहीं है तो इस तरीके की तकलीफ होती है। उनको कानून के दृष्टि से वो भीड़ भाड़ वाला इलाका था, बाकी सारी दिक्कतें थी, उसके दृष्टि से उनको बताया गया कि ये रूट आप ले लीजिए। अब आप उसका पॉलिटिकल, अ, उपयोग करना चाहें तो आप कर सकते हैं। हमारे पायलट्स कई बार कह देते हैं कि sir weather is not good, इधर से नहीं जा सकते, उधर से जा। मैं बोलूँ पॉलिटिकली मेरे को वहां नहीं जाने दिया जा रहा है, ये कोई राजनीतिक कारण बनता है क्या? तो ऐसे ऐसे लेम एक्सक्यूजेज लगाने की आदत है। कोई दिक्कत नहीं है, वो कहीं घूमना चाहें दोबारा आ जाएं, कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन अब तो आप विपक्ष को संसद में भी नहीं रखना चाहते। प्रधानमंत्री ने आज बोला दर्शक, दर्शक दीर्घा में, यानी विजिटर्स गैलरी में चला जाएगा विपक्ष।
ऐसा है ना, ये ह-, हमारी इच्छा नहीं है, लेकिन उनके कर्म उनको ले जा रहे हैं तो हम क्या करें?
ऐसा क्यों?
What can I do? I can only suggest them. अब आप बताइए, मैं उदाहरण देता हूं।
जी,
प्राइम मिनिस्टर वाज स्पीकिंग और लगातार वहां से रनिंग कमेंट्री चल रही थी। Was not there any senior leader of the Congress party to say please keep quiet, Prime Minister speaking? इतने कांग्रेस के लीडरों ने भाषण दिया, हमारे लोगों ने किसी ने तंग किया? तो ये लोग अगर ऐसी हरकत करते हों और जब तथ्यों को न सुनते हों और तथ्यों पर जवाब देने की का, का, का दम ना हो, दो दिन तुमको बोलने के लिए दिया गया, तुम्हारे को टाइम दिया गया, आर्ग्यूमेंट्स तुम्हारे पास थे नहीं, all shallow arguments were given, कोई पढ़ाई करते नहीं हो, पढ़ने निकले वाले लोग तुम रखते नहीं हो अपने साथ, वो तुम्हारे सहयोगी बनते नहीं है, तो तुम्हारा यही हसर होना है। तो अल्टीमेटली मैं तो चाहूंगा कि नीचे रहो, लेकिन आप जाओगे दर्शक दीर्घा में, हम क्या करें?
मैं फॉर्मर आरबीआई गवर्नर रघुराम राजन है, मैं क्योंकि आपने पढ़ने लिखने वालों की बात करी तो वो बहुत पढ़े लिखे हैं। अब वो कहते हैं कि जैसे ईडी कार्रवाई कर रही है इस देश के अंदर, जैसे एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट कार्रवाई कर रही है, it is very very bad for democracy. I am quoting him, ये लोकतंत्र के लिए बहुत हानिकारक है। अब वो कोई नेता तो है नहीं, लेकिन उनका ये बयान आया।
ऐसा है कि जरूरी नहीं कि सारे पढ़े लिखे लोग सारी चीजों की जानकारियां रखते हों।
जी।
कोई अर्थ जगत का व्यक्ति राजनीतिक जगत का पंडित बन जाए तो तकलीफ होती है, इसलिए उनको कोई जानकारियां नहीं है। सच्चाई क्या है आप बताइए? हजारों करोड़ के घोटाले में सोनिया गांधी जी बेल पर है कि नहीं है? आप बताइए rahul gandhi हजारों करोड़ के घोटाले पर बेल पे है कि नहीं है? आप बताइए मनीष सिसोदिया हाई कोर्ट में कई बार अपने बेल को कैंसिल कराने के लिए गए कि नहीं गए, अपने इम्प्रिजनमेंट को कैंसिल कराने के लिए गए कि नहीं गए, बेल मांगा कि नहीं मांगा, रिजेक्ट हुआ कि नहीं हुआ? संजय सिंह बहुत ये और वो और ये सब कुछ करके गए, मुड़ के आए नहीं, घूम घूम करके थक गए, हम तो ढूंढ रहे हैं। हमने कहा ओथ दिलाने के लिए तो ले आओ भाई, वो भी जेल में हो रहा है, मैं क्या करूं, व्हाट कैन आई डू? तो इनको अब ये सब लोग, अब हेमंत सोरेन है, मैं ईश्वर की शपथ लेता हूं, मैं संविधान की रक्षा करूंगा, ईडी के 10 नोटिस पर आप नहीं गए। Is this the behaviour of a chief minister? And the ED had to go to your residence? एक उन्हीं के कॉपी करने वाले 5 बार ईडी का नोटिस उन्होंने रिजेक्ट कर दिया, दिल्ली के मुख्यमंत्री। हम क्या करें? अरे नोटिस, एसआईटी कमेटी की नोटिस प्रधानमंत्री मोदी जी को भी आई थी, प्रधानमंत्री मोदी जी अकेले गए थे। क्या बीजेपी के पास लोग नहीं थे कि नारे लगाते? क्या बीजेपी के पास लोग नहीं थे जो बाहर तमाशा कर सकते थे? लेकिन नहीं, चीफ मिनिस्टर गुजरात के रूप में प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा कोई पार्टी का कार्यकर्ता नहीं आएगा, एसआईटी ने मुझे बुलाया है, मैं जाऊंगा। उन्होंने 7 घंटे फेस किया और निचली अदालत से लेकर के सुप्रीम कोर्ट तक बाइज्जत बरी होकर के आए हैं। ये हमने देखा। Respect to the constitution, respect to the rule of law, rule of the country, rule law of the land, ये हमारा, हमारा, हमारा कर्तव्य बनता है। ये ऐसे ऐसे चीफ मिनिस्टर बन गए, ईडी के नोटिस को मैं, अ, जयपुर जा रहा हूं, मैं फलानी जगह जा रहा हूं। अब मैं कहना नहीं चाहता, बहुत सी ऐसी जगह है जहां जाने की बारी आ गई होगी, अब वो शब्द मैं नहीं बताना चाहता, तो वो भी जगह है वहां जा सकते हैं।
जी।
तो ये ऐसे लोग हैं कि जो, अच्छा दूसरी बात ये है कि आप rahul gandhi कल चले जाएं कि भाई मेरे को ये मेरे खिलाफ गलत केस चल रहा है, ये मैं बेल से वापस आना चाहता हूं, मेरा बेल वापस करो और मेरे ऊपर से केस हटाओ, कहे ना सोनिया गांधी, कहे ना।
बाकी लोग कहें ना, क्यों नहीं कहते हैं? ये तो बेल इनके लिए एक तरीके से पैराडाइज है, पैराडाइज। ये बचे हुए हैं, ये जीवन बेल के बीच में गुजार रहे हैं। और आप बोल रहे हैं कि ईडी तंग कर रहा है, ईडी तंग कर रहा है, ईडी तंग कर रहा है। अरे भाई, रोपे पेड़ बबूल का आम कहां से होए? गलत काम करोगे तो फंसोगे फंसोगे, जाना तो पड़ेगा ही। इसमें दिक्कत की क्या बात है?
लेकिन लेकिन ऐसा है कि विपक्ष का ही सब नेता टारगेट पे आ जाते हैं ईडी की, यानी जो डोरबेल ईडी की बजती है वो विपक्षी नेताओं के घर पे ही बजती है। सो फिर आरोप लगता है कि बाकी दूसरी तरफ यानी आपकी तरफ सब पाक साफ है।
आप इसके आगे वॉशिंग मशीन बोलना भूल गए। देखिए, कोई भी केस, कोई भी केस वापस किसी का नहीं हुआ है, किसी का भी केस वापस नहीं हुआ है।
छगन भुजबल, अजीत पवार जी,
सब केस चल रहे हैं और कानून से बड़ा कोई नहीं है। और मैं ऑन रिकॉर्ड बोलता हूं कि कानून से बड़ा कोई नहीं रहेगा। ये तो हम कानून, हम हम का, कानून मानने वाले लोग में से हैं। आप क्या सोचते हैं कि मेरे ऊपर कभी केस नहीं चला होगा? मैं राजनीतिक कार्यकर्ता हूं, मैंने कोर्ट फेस किया हुआ है। तो ये तो इस, ऐसे कामों में नहीं रहा है। कभी मैं आंदोलन के दौरान मेरे ऊपर भी केस हुए हैं। हाँ, गलतफहमी में मत रहिएगा कि कोई कोई मेरे ऊपर केस हुआ, लेकिन हाँ, कानून की रिस्पेक्ट करना। If you have been called, if you have been summoned, you have to go. कई बार धारा 144 ब्रेक हो जाती है या हमारे ऊपर आरोप लगा होगा, हम लोग आंदोलन करते हैं तो आंदोलन में चलता है, हम जवाब देते हैं, हम उसका उसको रिस्पॉन्ड करते हैं।
अच्छा, हेमंत सोरेन जी तो चले गए जेल में, अब किसी और भी देश में मुख्यमंत्री के ग्रह नक्षत्र खराब हैं जिनके साथ ऐसा कुछ हो सकता है?
ये मैं नहीं बता सकता हूं, ये हमारे हाथ में नहीं, क्योंकि हम सारी एजेंसीज को कानून के अनुसार काम करने के लिए ये सरकार, प्रधानमंत्री मोदी जी की सरकार, ये उनका मैंडेट है।
जी, मैं एक एग्जांपल दे देता हूं। अरविंद केजरीवाल जी को पांच ईडी के नोटिस आ चुके हैं और वो पांच नोटिस पे नहीं गए हैं। अब शक हो रहा है या फिर आपको डर लग रहा है कहीं, और बोल भी रही है आम आदमी पार्टी कि अगला नंबर अरविंद केजरीवाल का है।
नहीं, देखिए ना, क्या होता है कि कर्म तो उन्होंने किए हैं, इसलिए उनको ही मालूम है कि अगला नंबर किसका होगा, वो हम तो नहीं बता सकते। लेकिन हाँ, जिस तरीके से आप ईडी के नोटिस को लेम एक्सक्यूजेस पर आप नहीं जा रहे हैं, ये बता रहा है कि आप कहीं ना कहीं डर रहे हैं, कहीं ना कहीं आपके पास सवालों का जवाब नहीं है, कहीं ना कहीं आपके दाढ़ी में तिनका फंसा हुआ है। तो वो जो दाढ़ी में तिनका फंसा हुआ है वो आपको तकलीफ दे रहा है और वो आपको तकलीफ देगा भी देगा। उसमें हम हम कहाँ, how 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 are responsible और how are how we are responsible, we are not responsible. कानून अपने तरीके से काम करता है, कानून अपने तरीके से काम करेगा।
जी, ऐसे एक सवाल, ये बड़ा पर्सनल सवाल है। जब राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी और जब राम लला की मूर्ति सामने आई तो आपके मन में भाव क्या आया, अगर आप हमारे दर्शकों के साथ शेयर कर सकें?
नहीं, मैं तो ये कहूंगा, देखिए, मैं तो युवा था, जब पहली रैली राम मंदिर के सिलसिले में बोट क्लब पर हुई थी, अब तो बोट क्लब पर रैलियां नहीं होती, उस समय बोट क्लब पर रैली होती, और वो जो बड़ा मंच बना था उस बड़े मंच पर वीआईपीज के जाने का इंतजाम संभालने का काम मेरा था। मैं एक युवा होता था, वहां से मैंने अपने जीवन में उसको, उसको अपने आंखों से देखा है। वो रैली भी देखी बोट क्लब की, वो आंदोलन भी देखा, फिर वो भी देखा जब कहा गया कि परिंदा नहीं पर मार सकता, वो भी हमने देखा। फिर हमने वो भी देखा कि किस तरीके से एक साधु ने बस को सारा तोड़ते हुए और अंदर घुस गए। फिर वो हमने गोलीकांड भी देखा, फिर उसके बाद अन्य वो भी देखे। ये सब चीजें जब हमारे सामने से गुजरती हैं, और आज जब मुझे, उस दिन जब मुझे रामलला वहां विराजमान देखे और सारा देश दुनिया जय श्री राम के नारे लगा रहा था, तो मुझे सिर्फ इतना ही कहूंगा कि इतना जीवन में कभी खुशी नहीं मिली जो उस समय उस पल मिली।
जी, लेकिन अब अयोध्या के बाद काशी और मथुरा की भी बात हो रही है, कोर्ट में भी केसेस चले गए हैं ज्ञानवापी का, उस विषय पर आप कुछ बोलना चाहते हैं?
नहीं, देखिए वो कोर्ट अपना फैसला करेगा। राम मंदिर पर विषय पर पालमपुर में भारतीय जनता पार्टी का ऑफिशियल रेजोल्यूशन था और भारतीय जनता पार्टी के लिए राम मंदिर देश का अस्मिता का सवाल था, देश के गौरव का सवाल था, जिसके लिए भारतीय जनता पार्टी आगे आई और उसमें हम आगे बढ़े। बाकी केसेस कोर्ट में देखे जाएंगे। वो
जातिगत जनगणना पे मैंने आपसे पहले भी सवाल पूछा है, लेकिन आज अब ये सवाल इसलिए कि जो जातिगत जनगणना के पुरोधा थे यानी नीतीश बाबू, नीतीश कुमार ही आपके खेमे में आ गए हैं, तो अब जातिगत जनगणना के साथ क्या करेगी भारतीय जनता पार्टी? क्योंकि rahul gandhi है सेड that कि हम अगर शासन में आए और अगर हम सत्ता में 2024 में आएंगे तो जातिगत जनगणना करवा देंगे।
देखिए, दो अलग-अलग व्यक्तित्व हैं।
जी।
पहली बात तो आपने जो नीतीश कुमार जी की कही और जातिगत जनगणना की कही, भारतीय जनता पार्टी कभी भी जातिगत जनगणना के विरोध में हमने नहीं कहा है, पहली बात। दूसरी बात, जहां तक rahul gandhi का सवाल है तो काका कालेलकर के रिपोर्ट के ऊपर कौन बैठा रहा? इनके पूज्य परदादा जवाहरलाल नेहरू कितने साल? 12 साल बैठे रहे। मंडल कमीशन की रिपोर्ट पर कौन बैठा रहा? इनकी पूज्य दादी इंदिरा गांधी 10 साल तक और बाद में राजीव गांधी 5 साल तक बैठे रहे। और नारा क्या लगाया? न जात को न पात को। ये पार्लियामेंट के अंदर कहा, ओबीसी का विरोध किया। अब इनकी स्थिति ऐसी हुई है कि ये कोई मंत्र ढूंढ रहे हैं जिस मंत्र से इनको चुनावी नैया पार लगे। अब इसलिए जातिगत जनगणना, ओबीसी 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 बोलने लगे। ओबीसी की कब इन्होंने चिंता की? ओबीसी को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस हमारे नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री जी ने दिया है, ये भी हमको ध्यान रखना चाहिए। They are not in, they have got nothing to do with OBC, they have got nothing to do with जाति जनगणना, they have got nothing to do with backward, they have got nothing to do with Dalit, they have got nothing to do with tribal, they have only to do how to reach the corridors of power and how to come into power, that is their design. तो उसके लिए ये करते रहते हैं, नए नए नारे ढूंढते रहते हैं। कभी जेएनयू जाते हैं, कभी उनके साथ खड़े हो जाते हैं, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह भारत के होंगे टुकड़े टुकड़े, उनके साथ भी खड़े हो जाते हैं। कभी इनका बच्चा हम अफजल शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा हैं, फिर bharat jodo nyay yatra पर निकल जाते हैं। ये हर कुछ करेंगे, हर जगह जाएंगे जहां इनको वोट दिखेगा या वोट का संभावना दिखेगी।
उत्तर प्रदेश में बीजेपी क्या कोई बड़ा गठबंधन कर सकती है? क्योंकि बार-बार अटकलें लगाई जा रही हैं कि मायावती और बीजेपी साथ आ सकते हैं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हमारे छोटे दलों के साथ गठबंधन हो गया है, राजभर जी के साथ हमारा, हमारे साथ आ गए हैं। उसी तरीके से हमारे निषाद पार्टी पहले ही आ गई थी और हमारे अपने महान पार्टी उनका भी हमारे साथ जुड़ना हुआ है। तो इस तरीके से हमारे छोटे दल।
जी, आपने तीन राज्यों में तो बिल्कुल नई जनरेशन को कामकाज सौंप दिया, यानी तीन नए मुख्यमंत्री बना दिए। तो सवाल यह है कि अब बाकी दिग्गज नेताओं का क्या होगा, जो शिवराज जी, वसुंधरा जी।
देखिए, हमारे यहाँ हमेशा हम 15-20 साल पर नई लीडरशिप को सोच करके आगे बढ़ाते हैं।
जी।
मैं आपको सिर्फ याद दिला दूं अमनीश जी कि मैं भी एक स्टेट में मिनिस्टर था। एक समय आया कि हमको सब नए जनरल सेक्रेटरीज लाने हैं। हम सब लोग एक साथ जनरल सेक्रेटरीज के रूप में आए और फिर आज वो सभी लोग कोई ना कोई मंत्री है, केंद्र सरकार में मंत्री है, कोई ना कोई केंद्र सरकार में प्रमुख जिम्मेवारी निभा रहा है। तो ये हमारे यहाँ टाइमली ट्रांसफॉर्मेशन का ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है। अब इसी तरीके से वसुंधरा जी ने 2 टर्म देख लिया था, शिवराज जी ने 3.5 टर्म देख लिए थे, लॉन्ग एक्सपीरियंस हो गया था, नए लोगों को चांस देना चाहिए, ये उद्देश्य था। लेकिन पुराने को का उपयोग होना, सदुपयोग होना, यह हमारी जिम्मेवारी है।
जी।
इसलिए उनको नई जिम्मेवारी में लगा रहे हैं और वो नई जिम्मेवारी में कर, काम करेंगे और कर रहे हैं।
जी।
वसुंधरा जी हमारे यहाँ वाइस प्रेसिडेंट हैं, बहुत एक्टिवली लगी रही हैं। हमारे शिवराज जी अभी ये जो विकसित भारत की कल्पना यात्रा है उसमें उन्होंने चारों स्टेट में, वो साउथ के स्टेट्स में जाकर के आए हैं और आगे उनको और जिम्मेवारी में लगाया जाएगा, काम में लगाया जाएगा।
जी। जी, लोकसभा चुनाव भी आ रहे हैं, तो क्या लोकसभा चुनाव में भी हमें एक यूथ ब्रिगेड बीजेपी के एक्टिव दिखेगी, खासतौर पर टिकट्स बंटवारे में?
नहीं, यूथ ब्रिगेड किस रूप में एक्टिव दिखेगी? यूथ हमारा हमारा यूथ
क्या क्या हम क्या बीजेपी युवा चेहराओं चेहरों को मौका देगी इस बार लोकसभा चुनाव में?
हमेशा हमेशा हम तो हमेशा ही नए लोगों नहीं, ऐसा है कि ये ये कोई हम ऐसा नहीं कहते हैं कि तेरा टिकट काट रहे हैं, हम हमेशा कहते हैं कि नए लोगों को ला रहे हैं।
तो कईयों के टिकट कटेंगे मतलब।
नए लोगों को लाने में कुछ जाते हैं तो उनको नई जगह ले जाते हैं, ऐसा थोड़ी ना कि उनको घर बैठा देते हैं। किसी को घर नहीं बैठाते हैं, सबको नए काम में लगाते हैं।
आपकी टिकट की जानकारी अखिलेश जी को बहुत है। अखिलेश जी ने एक स्टेटमेंट दी दो दिन पहले, उन्होंने बोला कि बीजेपी एक सांसद को छोड़कर उत्तर प्रदेश में सब सांसदों के टिकट काटने वाली है।
मुझे नहीं मालूम कि किसके लिए उन्होंने कहा।
अखिलेश यादव
नहीं, <laughs> ये, नहीं उन्होंने किसके लिए कहा कि एक सांसद, लेकिन मैं, मैं, मैंने इस स्टेटमेंट ना उनका सुना है ना मैं इसके बैकग्राउंड को जानता हूं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी सारी चीजों का सही विश्लेषण करने के बाद फैसला लेती है और इस फैसले में हम सबको ये कहते हैं, don't take it for granted.
जी। जी।
कोई भी व्यक्ति राजनीति में किसी भी जगह को अपने, अपना अधिकार समझ करके न बैठे, सबको चलते रहना है, बढ़ते रहना है, चलते रहो, चलते रहो, चलते रहो, नए मकाम नए वो मिलेंगे, उस पर आपको आगे बढ़ना।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हम आखिरी राउंड पे पहुंच गए हैं और ये तस्वीर वाला राउंड है। तस्वीर वाले राउंड पर जाने से पहले आ, वीडियो वॉल पर एक तस्वीर आएगी और फिर उस पर नड्डा जी आपका हम जवाब लेंगे। रामलला जी की तस्वीर है, क्या कहना चाहेंगे आप?
मेरा जवाब मिल गया आपको।
जी,
ये हमारे लिए जय Shri Ram.
जी, अगली तस्वीर देख लेते हैं किसकी आ रही है, मुझे भी नहीं पता, ये सरप्राइज है। अब हेमंत सोरेन जी के साथ केजरीवाल जी बैठे हैं।
Birds of a feather flock together.
और कुछ कहना चाहते हैं आप?
नहीं, मैं तो ही कहूंगा birds of a feather flock together.
जी, अगली तस्वीर देख लेते हैं किसकी आ रही है। rahul gandhi जी।
किस, किस सोच में डूबे हो तुम?
जी, बहुत बहुत शुक्रिया नड्डा जी, आप News18 के मंच पर आए, आपने व्यापक समय दिया और इस कार्यक्रम के में आपने पार्ट लिया। Thank you so much.